एक तरफ बाबा कहते हैं बाबा दोहरी दोहरी बातें करते हैं कभी एक तरफ एक बात कहते हैं कभी दूसरी तरफ दूसरी बात कहते हैं यह डमरू है ना डमरू दोनों तरफ बजिता है इसलिए एक तरफ बाबा कहते हैं विजय माला का आवाहन गरो फिर कहते हैं लक्षमी तो एडवांस पार्टी में लक्षमी को खेचड़ी खानी पड़ेगी अरे एडवांस पार्टी में आएगी तो त्याग तपस्या करेगी तब ही आएगी या बिना त्यागी तपस्यी बने आएगी 36 प्रकार के भोग छोड़ने पड़े तब ही आएगी या ब्रह्मा गुमारियां जैसे अभी नहीं निकल पा रही है सारा एडवांस ज्ञान सुनती तो हैं कहती है ज्ञान तो बड़ा अच्छा है लेकिन हम अभी मानेंगे नहीं क्यों नहीं मानेंगे अंदर कमजोरी भरी पड़िये क्या कमजोरी कि एडवांस पालिटी में जाएंगे सरेंडर होंगे तो साधान कपड़ा मिलेगा भका भक तो मिलेगा नहीं सव रुपय वाली साड़ी मिलेगी 1500 वाली साड़ियां तो मिलेंगी नहीं मकान जो है साधान मिलेगा बड़िया first class underground बनाया हुआ concrete का बनाया हुआ दूसरों का कर्द ले ले करके भीक मांग मांग करके first class मकान तो मिलेगा नहीं तो साधान मकान में रहना पड़ेगा खाने के लिए सबसे मुसीवत इसकी है खाने के लिए जगनात का बंदारा मिलेगा फिचरी मिलेगी उसमें गी भी नहीं मिलेगा कमसे कम फिचरी हो अचका-चक घी दाली हुई हो अच्छी तरह शंकी हुई हो तो थोड़ी लपालप जीव संतुष्ट हो जाए अब 36 प्रकार के भोजन तो गए कम से कम खिषडी तो बढ़िया मिले अंदर से गीत आता है मेरी चट्टो है गई जीव लजले भी लेया लांगुरिया अब आए कहां से वहां तो एडवांस पार्टी में ये सब कुछ मिले गा ही नहीं हाँ एडवांस पार्टी में भी ऐसे गुरुप तैयार जरूर होंगे कैसे गुरुप जो उन ब्रह्मा कुमारियों के बीज होंगे बढ़िया बढ़िया ठाने वाले बढ़िया पहनी की इच्छा रखने वाले और बढ़िया बढ़िया मकान में रहने की इच्छा रखने वाले तो जब ऐसे गुरुप तैयार होंगे तब तक पता नहीं उनको कंट्रोल करने वाला बाबा होगा या नहीं होगा जब तक ब्रह्मा बाबा रहे तब तक व्यगी बढ़िया चलता रहा जब तक धरम पिताएं धरणी पर जिन्दा रहे तब तक उनका धरम भी सतो परदान रहा जब ब्रह्मा बाबा चले गए धरम पिताएं चले गए तो उनका धरम उनकी धारना है जो followers थे गुरुडम चलाने वाले उन्होंने नीचे गिरा दिया तो ऐसे ही सूटिंग होती है जब तक मम्मा बाबा बेसिक में रहे तब तक ठीक ठाक रहा मम्मा बाबा चले गए आतांचाएं इच्छाएं बढ़ने लगी जो ज्ञान का लखे था इच्छा मात्रम अवित्या वो पता नहीं कहाँ चला गया तो ऐसे ही जो एडवांस पार्टी में बीजरूप आत्में हैं उने बीजरूप आत्मों में भी सब धर्म की आत्में हैं या सिर्फ सूरिवशी है सब धर्म के हैं जो और और धर्म के बीज है वो और और धर्मों के बीज बेसिक में जो और और धर्मों के आधार मूरते है वो और और धर्मों के आधार मूरत उन बीज रूप आत्माँ से हाथ मिला लेंगे और वो फिर इदर आ जाएंगे या ये उधर पहुंँ जाएंगे बात एक ही हो गई बाकी ऐसे नहीं है और न बाबा ने कहीं प्लैरिफिकेशन में बोला है कि लक्षमी आवेगी तो खिचडी नहीं खावेगी क्या हाँ लक्षमी आवे नहीं खावे रहे एडवांस पार्टी समझे के तो दूसरी बात है लेकिन अगर सुरिवांस में आवेगी गुर्प में तो उसको खिचडी खानी पड़ेगी तो ये बात गलत लेगी थी कि बाबा ने बोला है लक्षमी आएगी तो खिचडी नहीं खाएगी हाँ और ब्रह्मा कुमारियों के लिए बोला है कि जो और और धरम में कनवर्ट होने वाले ब्रह्मा कुमार कुमारी हैं आधार मूर्थ हैं वो खिचडी खाने वाले नहीं हैं इसलिए वो अभी नहीं आवेंगे हाँ जब बाबा गुप्त हो जाएगे तो हो सकता है कि वो आवे तो बोला है लक्षमी तो एडवांस पार्टी में खिचडी कहानी पड़ेगी फर्स पर सोना पड़ेगा इसलिए वो नहीं आ रही है वैसे लक्षमी ने ये बातें कब बोले अरे कौन कह रहा है लक्षमी नहीं ये बात बोली दिए अपने अपने दिमाग के फितूर चल रहे हैं कि बाबा के पास पैसे की को कमी नहीं है एडवांस पार्टी में क्या इतना पैसा लगाया वहां कहां गोल्डन फारस्टी कमेटी में सारा पैसा गोल्डन फारस्टी कमेटी में दूब गया फिर उसके बाद खेत बेत बनाया वो करोण रोपे का खेत पचास साथ करोड का सुप्रीम कोर्ट के अंडर में चला गया जैसे औरों को चला गया बाबा के पास इतना पैसा खर्च क्यों नहीं करते हैं बड़िया बड़िया मकान लेना चाहिए बड़िया बड़िया कपड़े खरीदना चाहिए बड़िया बड़िया 36 प्रकार के बोजन खाना चाहिए हम नहीं सरेंडर होंगे क्या ऐसा सरेंडर होने हमें पसंद नहीं है तो ना बीके के रहते हैं ना एडवांस के रहते हैं बीच में तर्शक की तरह लटके हुए उनके ऐसे विचार है कि लक्षमी ने तो कभी कहा नहीं क्या हम किचड़ी नहीं खाएंगे अरे बाबा कभ कहते हैं कि लक्षमी जैसी आत्में वो त्यागी तपस्वी नहीं बनेंगी वो तो पहले त्यागी तपस्वी बनना पड़े उने नहीं बनेंगी तो एडवांस पार्टी में एडवांस ग्रुप में नहीं आ सकती